Bollywood के नए जोड़े सिद्धार्थ मल्होत्रा और kiara advani ने अभी हाल ही में मुंबई में अपनी ग्रैंड रिसेप्शन पार्टी दी है, जिसमें कई बड़े-बड़े सेलिब्रिटीज़ को स्पॉट किया गया और उन्हीं में से एक थे kajol devgan और अजय देवगन। जी हां, सिद्धार्थ और कियारा की रिसेप्शन पार्टी में kajol devgan और अजय देवगन भी पहुंचे थे। इस प्यारी सी जोड़ी को देखने के बाद फैंस ने इनकी जमकर तारीफ भी की। जी हां, दरअसल काजोल ने पीच कलर की साड़ी पहनी हुई थी, जिसमें वो बेहद खूबसूरत लग रही थीं। वहीं अजय देवगन भी थ्री पीस सूट में वो काफ़ी जच रहे थे। वेल, इन दोनों को देखने के बाद तो यही लग रहा था कि ये रब ने बना दी जोड़ी ही है। वेल, आपको बता दें कि साड़ी में काजोल को देखने के बाद उनके फैंस अपने आप को रोक नहीं पाए उनकी तारीफ़ें करने से, और फैंस ने जमकर काजोल की तारीफ़ें कर ही डाली। जी हाँ, काजोल और अजय देवगन के फैंस ने जमकर इन दोनों पर प्यार लुटाया है, लेकिन वहीं कुछ ट्रोलर्स ने काजोल के इस लुक को लेकर उन्हें जमकर ट्रोल करना शुरू कर दिया। जी हाँ, इस साड़ी वाले लुक को देखने के बाद ट्रोलर्स ने काजोल को ये कह दिया है कि क्या वो तीसरी बार माँ बनने वाली हैं। काजोल के इस साड़ी में उनका बेबी बम साफ तौर पर दिखाई दे रहा है। तो वहीं कुछ लोगों ने काजोल को सच में बोल दिया है कि काजोल सच में माँ बनने वाली हैं और लगता है तीसरा बच्चा अजय देवगन की ज़िंदगी में आने वाला है। वेल, आपको बता दें कि काजोल और अजय दोनों कियारा और सिद्धार्थ के रिसेप्शन पार्टी में पहुंचे थे। आपको बता दें कि सात फरवरी को सिद्धार्थ और कियारा सात जन्मों के लिए एक दूसरे के हो गए हैं। उन्होंने जैसलमेर में शाही अंदाज से शादी रचाई है, जिसमें उनके कुछ फैमिली मेंबर्स ही आए थे, लेकिन शादी के बाद उन्होंने मुंबई में एक ग्रैंड रिसेप्शन भी दे डाली है। फिलहाल आप इस पर क्या कहेंगे, अपनी राय हमें comment में दीजिए और भी ज़्यादा ऐसी अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।